farmtrac tractor में जो डबल क्यूआरसी कपलर के साथ हमने ऑक्सिलरी लीवर जो देते हैं, उस लीवर की जानकारी आज देंगे। और ये डबल क्यूआरसी कपलर भी जो दे रहे हैं, ये सिंगल एक्टिंग कैसे होता है और ये डबल एक्टिंग कैसे होता है, उसकी भी जानकारी आज देना चाहेंगे। तो जब कंपनी से जब tractor आता है तो यूजुअली ये सिंगल मोड में करके देते हैं, मगर आप अपने यहाँ tractor लेने के बाद आप चेक करना चाहोगे ये सिंगल मोड में या डबल मोड में, वो कैसे करें, आइए जाने उसको। farmtrac ट्रैक्टरों में हमने डबल क्यूआरसी कपलर दिए हैं ऑक्सिलरी लीवर के साथ। इसके फ़ायदे क्या हैं? सिंगल एक्टिंग आपको टिपिंग ट्रॉली चला लिया, सिंगल एक्टिंग ये लाल वाली कपलर से चलती है, आपने इससे टिपिंग ट्रॉली चला सकते हो। इसमें आपने टिपिंग ट्रॉली की होस लगाई और ये ऑक्सिलरी लीवर है, इसको आपने आगे पीछे कर दिया, टिपिंग ट्रॉली उठ गई और टिपिंग ट्रॉली गिर गई। मन चाहे आप उसको ऑपरेट कर सकते हो। अगर इस tractor में आप डोज़र चलाना चाहोगे या पल्टी प्लाऊ चलाना चाहोगे या लेज़र लेवलर चलाना चाहोगे तो उसके लिए आपको डबल होस में प्रेशर चाहिए होगा, तो हमने डबल क्यूआरसी कपलर दिए हैं, तो दोनों तरफ से आपको प्रेशर मिलेगी और रिटर्न भी होगी तेल। तो यही लीवर में, यही यही ऑक्सिलरी वॉल में इसको डबल में कैसे कन्वर्ट करना है, आइए वो जानने की कोशिश आज करेंगे हम। पहले ये चेक करें, जब tractor कंपनी से आपको मिल जाता है तो ये सिंगल मोड में है या डबल मोड में, वो कैसे चेक करें उसकी जानकारी लेंगे। वो चेक करने के लिए tractor को चालू करना होगा। चालू होने के बाद ये जो ऑक्सिलरी लीवर है इसको आप आगे की तरफ करो, एक श करके आवाज़ आएगा। आवाज़ आ रही है मतलब ये सिंगल मोड में है, और पीछे की तरफ कर रहे हो तो वहाँ भी आ रहा है श करके आवाज़, तो ये डबल मोड में है। एक तरफ आवाज़ आ रही है तो सिंगल मोड, दोनों तरफ आवाज़ आ रही है तो डबल मोड। आइए इसको चेक करें। एक चीज़ का आपको सावधानी रखना पड़ेगा, जब भी आप लीवर को आगे या पीछे कर रहे हो tractor चालू करके और यहाँ पर कोई हाइड्रोलिक होस लगाया नहीं है, तो जब भी आप आगे करोगे तो ज़्यादा देर उसको दबा के मत रखिए, हल्का सा दबाइए और छोड़ दीजिए। दबा के रखोगे तो यहाँ प्रेशर आते रहेगा और प्रेशर रिलीज़ के लिए आपको कुछ लगाया नहीं है, तो इसमें बैक प्रेशर आपके पंप में प्रेशर पड़ सकती है। आइए tractor चालू करें और इसको चेक करें। अभी देखिए ऑक्सिलरी लीवर को मैं पीछे की तरफ कर रहा हूँ, आवाज़ आ रही है। आगे की तरफ कर रहा हूँ, आवाज़ नहीं आ रही है, इसका मतलब सिंगल मोड में है। अभी इसको डबल एक्टिंग मोड में करने के लिए हमें एक छोटा सा नॉब दिया गया है, उसको टाइट करना होगा। जैसे बोतल की बूच की तरह आप उसको पूरा कस दोगे तो डबल एक्टिंग बन जाएगा, उसको पूरा ही खोल दोगे तो वो सिंगल मोड में बन जाएगा। क्योंकि अब ये सिंगल मोड में है, हम पूरा ही उसको कसेंगे वो डबल मोड में कन्वर्ट हो जाएगा। वो लोकेटेड है इस जगह पे। अभी देखिए मैं इसको टाइट कर रहा हूँ, इस नॉब को बोतल की बूच की तरह टाइट करो और ये पूरा कस दिया तो ये डबल एक्टिंग मोड में कन्वर्ट हो गया।